Sustained का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sustained का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे सस्टेन किया गया हो या जो सस्टेन किया गया हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Sustained कहते हैं। इसके अलावा Sustained जो है वो सस्टेन का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि सस्टेन की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Sustained. और सस्टेन का अर्थ होता है प्रमाणित करना, बनाए रखना, जारी रखना, की वैधता मान लेना, थामना, उठाना, सहना, भुगतना, पालना, पोषण करना या जीवित रखना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि जज ने वकील की आपत्ति को सही ठहराया या प्रमाणित किया तो आप कहेंगे द जज sustained the lawyer's objection. The जज sustained the lawyer's objection. या अगर आप ये कहना चाहें कि एक अटल विश्वास ने मुझे बनाए रखा तो आप कहेंगे an unshakable belief sustained me. An unshakable belief sustained me.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।